हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एस डी फ़ूड वर्ल्ड में। हर दिन हर किसी के घर में ये क्वेश्चन ज़रूर उठता है और उससे हम परेशान हो जाते हैं कि आज क्या बनेगा। तो आज एक नई रेसिपी के साथ मैं आपके लिए लाई हूँ खोए की सब्ज़ी। अपनी मेन्यू लिस्ट को बढ़ाइए और उसमें ऐड कर दीजिए और रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको चाहिए दो टमाटर, जिसमें से एक चौथाई पीस आप अलग से रख दीजिए, एक प्याज, ज़रा सा अदरक, धनिया गार्निश के लिए, चार से पाँच काजू। अब मिक्सी में प्याज, टमाटर और अदरक को पीस लेंगे। कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे डेढ़ टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। जो प्योरी हमने तैयार की थी वो इसमें ऐड कर देंगे। अब सारी स्पाइसेस ऐड कर देंगे। नमक लेना है हमें आधा टीस्पून, देगी मिर्च एक चौथाई टीस्पून, कुटी मिर्च आधा टीस्पून, हल्दी एक चौथाई टीस्पून, सूखी मेथी आधा टीस्पून, किचन किंग मसाला एक चौथाई टीस्पून। अब मसाला भून लेंगे। मसाला भुन गया है। ये कैसे पता लगेगा? साइड में जो रिफाइंड ऑयल है वो आपको दिखेगा। अब इसमें पचहत्तर ग्राम खोया ग्रेट करके डालेंगे। खोए को भूनना है जब तक इसका कच्चापन चला जाए। खोया भुन चुका है, इसमें ऐड कर देंगे मटर। मटर मिक्स हो जाने पर इसमें ऐड करेंगे काजू और एक चौथाई टमाटर जो हमने बचाया था। साथ ही डाल देंगे डेढ़ कप पानी। इंग्रेडिएंट्स मिक्स हो जाने पर इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। तीन से चार मिनट में ही रेडी हो जाएगी ये सब्ज़ी। लिड हटाएँगे। तो तैयार है खोया मटर। बनाइए और सह परिवार खाइए। बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.